नमस्कार दोस्तों मैं राकेस एक बार फिर नए टॉपिक के साथ आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल पर आज का टॉपिक है सिबिल परिक्रिया सहिता जिसके अंतरगत महत्पूर्ण 50 MCQ है जो की एक से अधीक बार एक्जाम में पूछे गये हैं स्क्रीन पर आप देख सकते हैं सिबिल परिक्रिया सहिता से कुल 15 प्रस्ण 15 अंके पूछे जाने वाले हैं तो सवय को व्यर्थ ना करते हुए शूरू करते हैं आज का टॉपिक अर्थात विसे करने से पहले सिबिल परिकिरिया सहिता से सम्मन्दित कुछ मुक बाते सिविल परक्रिय सहिता में संपत्ती से संबंधित या अधिकारों से संबंधित वाद, सिविल वाद या दिवानी वाद कहलाते हैं दूसरे सब्दों में कहा जाए किसी नीजी या सार्विनिक अधिकार को लेकर दो या अधिक बैक्तियों में जो वाद शुरू होता है उसे सिविल वाद करते हैं। मोटे तोर पर सिविल वादों के अंतरगत निमलिखित वाद सामिल किये जाते हैं। पाजमा मकान मालिक एबं किरायदार के बीच विवाद। छटा पारिवारिक विवाद जैसे बैभाईक विवाद भरन पोशन से संब्दित विवाद। साथमा पॉइंट किसी करार या समझोता से संब्दित विवाद। आठमा साधेदारी फर्म या लेखा जोके से संब्दित वाद। नम्मा पॉइंट धार्मिक अधिकारो सार्विनिक अस्तलो से संब्दित वाद। दसमा पॉइंट है मोटर दुरघटना हेतु पर्तिकर आधि से संब्दित विवाद। एक पर्तिवादी को अपना लिखित कथन नियायाले में जिस समय सीमा में देना होता है वह है इसका उत्तर होगा समन की तामिल से 30 दिन के वीतर। प्रस्म दो है नयायाले ने वादी को वाद पत्र में संसोधन की अनुमती परदान कर दी किन्तु संसोधन केलगे कोई समय निर्धारित नहीं किया वादी को संसोधन कितने समय में कर देना चाहिए तो इसका उत्तर होगा प्रस्म तीन है वाद पत्र लोटाए जाने के अध प्रसन 4 है निमलखित में से कौन अभी वचन का नियम नहीं है। तो इसका उत्तर होगा C. जाती के इस नियम का पालन करने के लिए वाद को जब किसी की लड़की की साधी हो वह जाती को कोई रासी दे प्रस्म 6 है अभी वचन से अभी प्रेत है वाद पत्र एवं लिखित कथन प्रस्म 7 है सिबिल परकिरिया सहिता की कौन सी धारा धन संबंदी अज्यापती के निस्पादन में महिलाओं की गिरफतारी और निरुद करने के निशिद्ध करती है तो इसका उत्तर होगा धारा 56 प्रस्ण आठ है सिबिल परिकिरिया सहिता की निम्नांकित में से किस धारा में वादों को संसिस्टित करने का उपबन है तो इसका उत्तर होगा धारा 26 प्रस्न नो सिविल परिक्रिया सहिता की निम्लिखित में से कौन सी धारा कतीपय इस्तिर्यों को नियायाले में स्वई उप सोजातिये से छूट प्रापधानित करती है तो इसका उत्तर होगा धारा 132 प्रस्न दस है जहां सुनबाई की समाप्ती होने के फस्चात एक निर्ने सुनाने के बीच किसी पक्षकार की मित्ति हो जाती है वहां इसका उत्तर होगा वाद का उपसमन नहीं होगा प्रस्न 11 सिबिल परिक्रिया सहिता की धारा तूट 17 के अंतरगर निम्रिखित में से कौन लोग अधिकारी नहीं है तो यहां पे इसका उत्तर होगा ग्राप पंचाज का सरपंच प्रस्न 12 करता है साक्षियों की नियायाले में उपस्तिती के लिए उनके नाम समन प्राप्त करने के लिए पक्षकारों द्वारा साक्षियों की सुची प्रस्तुत करने हेतु कोई नियायाले जो तारिक नीद करेगी वह विविदुकों का निप्टारा कर दिये जाने से कि कोई बाद खारिज किया जा सकता है अगर पतिवादी के नाम निकाले गए समन के तामील के बीना लोटाए जाने के प्रस्चात उस तारिक से विदेशी राजपरवाद ला सकता है तो इसका उत्तर होगा केबल केंद सरकार की समयती से 15 है सिविल परिक्रिया सहिता की निम्नांकित में से किस धारा में अंतर भिवाची वाद के लिए उपबंध है तो इसका उत्तर होगा धारा 88 प्रस्चन 16 है एक डिक्री हो सकती है इसका उत्तर होगा प्रारंबिक या अंतिम कोई भी प्रस्चन 17 है डिक्री के निस्पादन में निम्नांकित में से कौन सी समपत्ती कुर्की और भिक्रे के लिए दाई नहीं है तो इसका उत्तर होगा निलजी गयने जिसे कोई इस्टरी अलग नहीं कर सकती है प्रश्न 18 है निम्नांकित में से कौन सी संपत्ती डिग्री के निस्पादन में कुर्क और विक्रे की जा सकती है तो इसका उत्तर होगा बचन पत्र प्रश्न 19 है दिवानी परकीरिया सैता की जहरा सोला के अंतरगत अचल संपत्ती से संबंधित वाद डायर किया जा सकता है एक ऐसे नियायाले में जिसके अस्थानिय छेतर अदिकार के अंतरगत इसका उत्तर होगा संपत्ती इस्थित है प्रस्न 20 है शिविल परिक्रिया सहिता की धारा 115 निम्न के बारे में प्रापधान करती है इसका उत्तर होगा पुनी रक्षन प्रस्न 21 है निम्न मामले में नियायाले कमिशन जारी नहीं कर सकता तो इसका उत्तर होगा डिखरी के निस्पादन हितू प्रस्ण 22 है सिविल परकिरिया सहिता की धारा 91 के अधीन लोग उपताप के लिए वाद कौन ला सकता है तो इसका उत्तर होगा वहादी से सिविल परकिरिया सहिता की धारा 100 के अंदरगत दूतिये अपेल कहां दायक की जाएगी तो इसका उत्तर होगा उच्छ नियायले में वेक्ति करम के कारण वात खारिज करके आदेश अप्रास्ट कर दिया गया है। ताकि किस धारा में दिया गया है तो इसका उत्तर होगा। वेक्ति के पास एक मार्द तो यह है कि आसंका में जीते हुए उसे सच या मिठ्या होने की परतिख्षा करें या फिर अदालत पे खुद बैभार परकिरिया सहिता की धारा 148-0 के अंतरगर्द आवेदन प्रस्तूत करें। इस आवेदन को caveat कहा जाता है। काफी important point है। याद रखें। निम्नांकित में से कौन अपीलिये नियायाले की सक्यों में समिलित नहीं है। तो इसका उत्तर होगा वात का नए सीरे से बिचारनन। प्रस्न 29 है सिविल परिकृरिया सहिता के निम्नांकित में से किस उपमन में अंतर कालिन लाव को परिवासित किया गया है। प्रापक Receiver निक्त में तो इसका उत्तर होगा आदेश 40 नियम 5 के अंशार। प्रस्ण 31 है प्रापक रिसीवर होता है इसका उत्तर होगा नियायाले का अधी कारी 32 जहां कोई ओस्थाई आदेश एक पक्षे हो बिरुद्ध पक्षकार को सोचित किये बिना पारित किया जाता है वहां नियायाले एक पक्षे आदेश की तीथी से किस अबधी के अंदर आदेश के आविदन को निप्ताने का प्रियास करेगा तो इसका उत्तर होगा 30 दिन प्रस्थ 33 से सही करम बताईए तो इसका उत्तर होगा वेवार परिक्रिया के अंतरगत जहां सुनवाई की समाप्ति के पस्चा तथा निर्ने सुनाई जाने से पहले किसी पक्षकार की उम्यत्ती हो जाती है वहां इसका उत्तर होगा वाद का अब समन नहीं होगा प्रस्न चौतिस किसी नियायाले ज्वारा पारित निर्णे का पुनर्वा लोकन रिव्यू किया जा सकता है इसका उत्तर होगा उस नियायाले ज्वारा जिसने निर्णे पारित किया था प्रस्न 35 है निम्लिकित कत्नों में से कौन सा एक कथन सही है तो यहाँ पर निनेपूर्व बंदी बनाने का आदेश निम्ल प्रकारों के वादों में किया जा सकता है तो इसका उत्तर होगा वचनपत पर अधारिक वाद प्रस्न 36 निम्लांकित में से किस रीट के मामले में प्रांड नियायका से दांप लागू नहीं होता तो इसका उत्तर होगा बंदी प्रत्यक्षी करन के में लागू नहीं होता प्रस्न 37 सिबिल परिक्रिया सहीता के किस उपवन के अधीन ओ उस्थाई नियायदेश दिये जात वाद नहीं लाया जा सकेगा प्रस्ण 49 है ओ अस्थाई ने से धा के जारी की जा सकती है इसका उत्तर होगा संपत्ती से वेदेखली प्रस्ण 40 है किसी प्राप्धान के अंतरगत ओ किछनई वाद प्रस्थूद कर सकता है इसका उत्तर होगा आदेश 33 नियम एक प्रस्ण 41 है पुर्व नियाज का सिध्धान इसका उत्तर होगा वाद एबं इस्पादन कारवाही दोनों पर लागू होता है। अधिकारी नियायाले के आदेश के बाबजूद भी किसी बंदी को साथ देने के लिए हाजित करने से इंकार कर सकता है तो इसका उत्तर होगा। प्रस्ण 45 है सिविल परिक्रिया सहिता के आदेश आठ नियम छो के अधीन मुझरा कब अनुमे है तो इसका उत्तर होगा जब परतिवादी द्वारा जिस धनासी का मुझरा चाहा गया है वह अभी निशित है। किस आदेश में निर्ने और डिक्री के बारे में बता दिया गया है तो इसका उत्तर है आदेश वीज के अंतरगत। प्रस्ण 47 है प्रियाप्त हेतुक दर्सित करने पर नियायाले वाद की सुनवाई को पक्षकारों के निवेदन पर कितनी वार से अधीक अस्तिगित नहीं करेगा तो इसका उत्तर होगा। 44 जहां वाद पत्र नामंजूर कर दिया गया है वहाँ वादी उसी वाद हेतुक पर निया वाद प्रस्थूत कर सकता है। प्रस्ण 49 एक लोग न्यूसेंस की दसा में घोसना और व्याई देश के लिए वाद सो इस्तित किया जा सकता है। इसका उत्तर होगा दो बैक्तियों के द्वारा नियाले की अनुमती से। इसका उत्तर होगा 1 जुलाई 2002 से। इसका आज का टॉपिक सिविल परिक्रिया सहिता समाप्त होता है। आसा करता हूँ। मैंने द्वारा की गई छोटा सा प्रियास आप सभी को पसंद आये हो। यदि पसंद आये तो जुड़े रहें लाउन बैकिंग विद राकेश के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को वीडियो सेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवार। झाल